प्रिय छात्रों, आपका यह अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, हम आपको एक ही बार में ज़िंदगी भर के लिए याद करवाएंगे। आपका जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, उष्मीय मान किसे कहते हैं, ईंधन के उष्मीय मान को किस मात्रक के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, माने व्यक्त किया जाता है या लिखा जाता है। तो बच्चे थोड़ा सा अपन समझते हैं। बच्चों, ये कोयला है, एक किलोग्राम है, लकड़ियाँ हो सकती हैं या कोई भी ईंधन हो सकता है, एक किलो। इसको अपन जलाएंगे, माने इसका अपन करेंगे दहन। जला जलाना होता है दहन करना, तो इससे ऊष्मा प्राप्त होगी। तो जो ऊष्मा प्राप्त होगी बच्चों, इस ईंधन का उष्मीय मान कहलाएगी। माने एक किलोग्राम ईंधन के दहन से, एक किलोग्राम ईंधन के पूर्ण दहन से प्राप्त होने वाली ऊष्मा उस ईंधन का उस ईंधन का उष्मीय मान कहलाती है। अब जो बच्चों फिर आगे जो प्रश्न था कि उष्मीय मान को किस मात्रक के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, किस मात्रक के द्वारा लिखा जाता है, तो अपन ने ईंधन कितना लिया था, एक किलोग्राम लिया था। तो <clears throat> जो ईंधन का उष्मीय मान है उसको बच्चों किलो जूल प्रति किलोग्राम, ये लिखा है किलो जूल प्रति किलोग्राम, क्योंकि किलो लिया अपन ने तो किलो जूल हो गया। ऊष्मा की कई जूल है बच्चों, किलो जूल प्रति किलोग्राम। तो कितना लिया अपन ने, एक किलोग्राम लिया। कितना लिया, एक किलोग्राम। तो यहाँ भी लिखा है किलोग्राम, किलो जूल प्रति किलोग्राम। तो बच्चों अपन इसका उत्तर देखते हैं। अब एक किलोग्राम ईंधन के पूर्ण दहन होने से, एक किलोग्राम ईंधन के पूर्ण दहन होने से प्राप्त होने वाली ऊष्मा उस ईंधन का उष्मीय मान कहलाती है। उष्मीय मान को किलो जूल प्रति किलोग्राम, ये लिखा है किलो जूल प्रति किलोग्राम द्वारा प्रदर्शित करते हैं। आशा करते हैं बच्चों आपको यह आंसर समझ में आ गया है। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।